हेलो एवरीवन, सो हमारी जो आज की क्लास है ये है the portrait of a lady. Class 11 का फर्स्ट चैप्टर है ये हमारा। बहुत ही एक अच्छा चैप्टर है। इससे आपको पता चलेगा कि हमारे जो ऑथर हैं, मतलब दो ही लोग इसमें इंपॉर्टेंट हैं। कौन? एक तो हमारे जो राइटर हैं वो, और एक उनके ग्रैंड मदर मतलब उनकी दादी माँ। तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं। इन दोनों का रिलेशनशिप बताया गया है कि किस तरीके का रिलेशनशिप इनके बीच में था, कैसे जब ये लोग सिटी लाइफ की तरफ मूव करते हैं तो इनके बीच में दूरियाँ आ जाती हैं। ठीक है, तो धीरे धीरे जैसे जैसे चीज़ें एक्सप्लेन करी है ना नैरेटर ने, बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से ये चैप्टर लिखा गया है। स्टार्ट करें हमारा चैप्टर, मजे आने वाले हैं आपको बहुत ज़्यादा। ये टाइम टेबल है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके अकॉर्डिंग सारी क्लासेस जो हैं वो वीकली आपकी हुआ करेंगी। ठीक है, आगे देखते हैं। तो हमारा चैप्टर स्टार्ट करते हैं। नाम क्या है चैप्टर का? The portrait of a lady. Portrait मतलब क्या होता है? पोर्ट्रेट मतलब होता है कोई भी पेंटिंग। पोर्ट्रेट मतलब क्या होता है? कोई भी पेंटिंग। ठीक है, किसने लिखा है ये चैप्टर? ये चैप्टर लिखा है कुशवंत शाह ने। यहाँ पे देख रहे हैं आप, एक अंकल हैं बढ़िया मोटे से और दाढ़ी वाड़ी बना रखी है, इन्होंने ये चैप्टर लिखा। इनका नाम है कुशवंत सिंह। अब हमें क्या करना है? Notice these expressions in the text, infer their meaning from the context. हमें क्या करना है? ये जो सारे एक्सप्रेशंस यहाँ पे दिए हुए हैं हमें इनको नोटिस करना है टेक्स्ट में, मतलब इनसे रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, ऐसा क्यों बोला गया है, क्या रेफरेंस दिया गया है, ये सारी चीज़ें हमें पढ़नी है। अब देख लें हमें क्या क्या चीज़ें देखनी है, ध्यान रखनी है। The thought was almost revolting. The thought was almost revolting मतलब कि वो जो थॉट था, वो जो हमारे दिमाग में विचार आया था, वो हम एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे, मतलब वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग था। ठीक है। Second is an expanse of pure white serenity. Expanse of pure white serenity, expanse मतलब क्या होता है? बहुत ज़्यादा फैली हुई चीज़। एंड प्योर वाइट मतलब बिल्कुल सफ़ेद। और सेरेनिटी का मतलब क्या होता है? सेरेनिटी मतलब होता है कामनेस, पीसफुल लिख देती हूँ मैं, तो एकदम शांत और एकदम काम जो, अ, वो होता है ना, तो ये कहाँ पर रेफर किया गया है, इस चीज़ से क्या रेफर किया गया है चैप्टर के अंदर, वो हमें देखना है। Third is a turning point. एक पॉइंट आता है उनकी लाइफ में, ठीक है, एक क्लाइमेक्स आता है उनकी लाइफ में, उनके साथ कुछ ना कुछ चीज़ें होती हैं तो जिससे दोनों की लाइफ बहुत ज़्यादा चेंज हो जाती है। वो देखना है कि वो टर्निंग पॉइंट कौन सा है। Accepted her seclusion with resignation. Accepted her seclusion with resignation का मतलब क्या है कि उनकी जो ग्रैंड मदर थी उन्होंने क्या किया था, ग्रैंड मदर ने जैसे उनका जो मतलब कि बेटा था, उनका जो पोता था, तो उनके साथ जो भी चीज़ हुई थी उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया था बिना किसी इल विल के, मतलब बिना किसी मन में कोई ऐसा मन मुटाव ना ला के, ठीक है, शांति से उन्होंने वो चीज़ एक्सेप्ट कर ली थी। Next is a veritable bedlam of chirrupings. अब मैं बताती हूँ वेरिटेबल बेडलैम ऑफ चिरपिंग्स होता क्या है। बेडलैम क्या है? बेथलेहम आपने एक सिटी का नाम सुना होगा, ठीक है, वहाँ पे, अ, न्यूयॉर्क में बाद में क्या हुआ था कि इस सिटी के नाम पे, जैसे बेडलैम जो है ना वो एक, अ, मेंटल असाइलम का नाम रखा गया था, जहाँ पर जो मतलब मेंटली इल जो लोग हुआ करते थे उन लोगों को चेन से बांधा हुआ रखा करता था और लोग बाग उन्हें देखने जाया करते थे। तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा कियोस होता था, बहुत शोर शराबा, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस वहाँ पे हुआ करती थी। ये ही डिस्टर्बेंस को वो यहाँ पे कंपेयर कर रहे थे किसी चीज़ से, वो मैं आपको चैप्टर होगा तब बताऊंगी। तो कियोस और डिस्टर्बेंस जो है वो रिलेट किया गया है वेरिटेबल बेडलैम से यहाँ पे। फ्रिवलस रिब्यूक्स, अब फ्रिवलस मतलब क्या होता है? फ्रिवलस मतलब होता है not having any serious purpose और वैल्यू, कि ज़्यादा सीरियसली कोई चीज़ ना बोल के, मतलब उनका कोई मन नहीं था, ठीक है। फ्रिवलस होता है वो वाला एक्शन। रिब्यूक मतलब क्या होता है? रिब्यूक मतलब होता है फटकारना। तो यहाँ पर स्पैरोज जो है उनकी बहुत अहमियत है, इसमें बहुत एक बड़ा रोल प्ले करेंगे, जैसे डी डी एल जे में होते हैं, ठीक है। तो किस तरीके से वो उनको फटकारती थी बिना किसी इल विल के, मतलब बिना उन, उनके दिमाग में ऐसा कुछ नहीं होता था कि वो जान पूछ के उनको कुछ मतलब हार्म पहुंचाना चाहती हैं, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं था। Fourth, uh, next one is the sagging skins of the dilapidated drum. Sagging skins क्या होती है? सैगिंग मतलब होता है लटकी हुई, बहुत ज़्यादा यूज की हुई, बहुत ज़्यादा जिसकी खराब कंडीशन होती है, वैसी skin of dilapidated drum. Dilapidated क्या होता है? डिस्ट्रॉयड। यहाँ पे वही बताना चाहते हैं कि वो लोग जो ड्रम्स वगैरह यूज किया करते थे वो बहुत ज़्यादा पुराने थे, और यहाँ पे इस चीज़ को, इस सेंटेंस को किस तरीके से यूज किया जाएगा with reference to grandmother, वो हमें देखना है। समझ में आ गई? कुछ चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी, लेकिन पूरे तरीके से समझने के लिए हमें चैप्टर पढ़ना पड़ेगा। तो शुरू करते हैं। My grandmother like everybody's grandmother was an old woman, कि जो मेरी दादी माँ थी वो जैसे सबकी दादी माँ होती है उनकी तरह ही एक बूढ़ी औरत थी। She had been old and wrinkled for the 20 years that I had known her. कि जब से मैं उन्हें जानता था वो तब से बूढ़ी ही थी, ठीक है, पिछले 20 साल से मैं उन्हें देखता आया था और पिछले 20 साल से वो बूढ़ी ही थी। रिंकल्ड मतलब झुर्रियां उनको आई हुई थी फेस पे। People said that she had once been young and pretty and had even had a husband, but that was hard to believe. अब वो कहते हैं, लोग बाग ऐसे कहते हैं कि जब वो बहुत ज-, जवान थी तो क्या थी, वो बहुत ज़्यादा सुंदर थी, यंग जब थी वो बहुत ज़्यादा प्रिटी थी और उनका एक हस्बैंड भी था, but that was hard to believe. लेकिन इस बात पे ना विश्वास करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मुश्किल क्यों है? क्योंकि जब से उसने अपनी ग्रैंड मदर को देखा था वो इतनी बूढ़ी ही थी, 20 साल से उन्हें बूढ़ी ही देखता हुआ आ रहा था और बहुत ज़्यादा एज हो गई थी उनकी। तो नैरेटर के लिए उनको यंग और प्रिटी इमेजिन करना, ऐसा सोचना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था। My grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. मेरे जो दादाजी थे उनका पोर्ट्रेट, पोर्ट्रेट मतलब उनकी तस्वीर कहाँ पर लगी हुई थी? हंग मतलब लटकी हुई थी, किसके ऊपर? मैंटल पीस। मैंटल पीस क्या होता है? ये जो आप देख रहे हो साइड में फोटो, तो ये जो वुडन का होता है ना, फायर के चारों तरफ जो ऐसे वुडन का होता है उसे हम मैंटल पीस बोलते हैं। तो इसके ऊपर मान लो यहाँ पर उनकी जो तस्वीर है वो ल-, लटकी हुई थी। He wore a big turban, बड़ी सी उन्होंने एक पगड़ी बांधी हुई थी, टर्बन मतलब पगड़ी, एंड लूज फिटिंग क्लोथ्स, और बहुत ढीले ढाले से कपड़े पहने हुए थे। His long white beard covered the best part of his chest and he looked at least a hundred years old. कि उनकी जो बड़ी बड़ी सफेद दाढ़ी थी ना वो यहाँ तक चेस्ट तक उनकी आई हुई थी। और कैसे था उनका शक्ल और उनकी जो अपीयरेंस थी वो किस तरीके की थी, जैसे वो सौ साल के हो, मतलब बहुत ज़्यादा बूढ़े लग रहे हैं वो। तो उसके लिए ये और भी ज़्यादा इमेजिन करना अजीब हो गया था कि इस इंसान की एक ऐसी, अ, वाइफ थी जो बहुत ज़्यादा प्रिटी थी, और वो कौन थी, वो उसकी दादी माँ थी जिन्हें वो इमेजिन ही नहीं कर पा रहा था कि वो इतनी सुंदर भी हो सकती हैं। He did not look the sort of person who would have a wife. कि वो इस इंसान, इस तरीके का फोटो देखने से आदमी लग ही नहीं रहा था कि उसकी कोई वाइफ भी होगी या फिर बच्चे भी होंगे और children. He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren. मतलब वो इतने ज़्यादा बूढ़े लग रहे थे, सौ साल की उनकी एज लग रही थी, तो वो इतने ज़्यादा बूढ़े लग रहे थे कि उनके सिर्फ ना पोते पोतियां ही हो सकते हैं, वाइफ वगैरह तो इमेजिन ही नहीं कर सकते हम। As for the grandmother being young and pretty, the thought was almost revolting. कि as for my grandmother, अब जैसे मेरी ग्रैंडमदर को सोचना कि वो बहुत जवान होंगी, वो बहुत यंग होंगी, प्रिटी होंगी, बहुत सुंदर होंगी, ये जो थॉट था was almost revolting. Almost revolting मतलब ये मुझे परेशान कर देता था, ये जो थॉट था वो मुझे डिस्टर्ब कर देता था, ठीक है, मैं रेस्टलेस हो जाता था क्योंकि मैं वो चीज़ इमेजिन ही नहीं कर पाता था। She often told us of the games she used to play as a child. वो हमेशा अक्सर हमें क्या बताती थी कि कौन-कौन से गेम्स वो लोग खेला करते थे जब वो बच्चे थे। The, that seemed quite absurd. अब वो चीज़ ना मुझे बहुत ज़्यादा इलॉजिकल लगती थी। एब्सर्ड मतलब इलॉजिकल, कुछ भी चीज़ें बता रही है जिसका कोई लॉजिक ही नहीं है, जिसका कोई तंती नहीं है, ठीक है। एंड अनडिग्निफाइड, अनडिग्निफाइड मतलब क्या होता है, अपीयरिंग फुलिश, मतलब बेवकूफ़ाना चीज़ें लगती हैं जब कि यार ये ऐसी चीज़ें हम, मतलब आप लोग ऐसे ऐसे गेम्स खेलते थे, तो ऑब्वियसली जनरेशन गैप की वजह से आपके जो दादा दादी गेम खेलते थे, आपके जो मम्मी पापा गेम खेलते थे, वो आप लोग आज नहीं खेलते। आप लोग आज पबजी वगैरह खेलते हो, मम्मी पापा वो लोग गेम नहीं खेला करते थे। तो इतने ज़्यादा जनरेशन गैप, इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल गैप की वजह से ये सब चीज़ें उसे बहुत ज़्यादा अजीब लगती थी। On her part as and we treated it like the fables of the prophets she used to tell us. और वो कह रही है कि ये जो चीज़ें वो बताते थे ना, मतलब बताती थी हमें कि हम ऐसे गेम खेलते थे, तो बहुत ज़्यादा इलॉजिकल, बहुत ज़्यादा फुलिश लगती थी, अजीब सी लगती थी, यकीन ही नहीं होता था, ठीक है। और हम उन चीज़ों को कैसे ट्रीट करते थे, किस तरीके से ट्रीट करते थे? It like the fables of the prophet. Fables मतलब क्या होते हैं? वो वाली कहानियां, वो छोटी-छोटी कहानियां जो हमें बताई जाती हैं और उनके लास्ट में एक मोरल बताया जाता है कि इस चीज से हमें ये सीखने को मिला, इससे हमें ये मोरल वैल्यू सीखने के लिए मिली, ठीक है। तो वो यही कहता है कि हम ना ऐसे सो ट्रीट किया करते थे कि मान लो ये तो हमारी जो दादी माँ है वो प्रॉफिट है, प्रॉफिट है मतलब कोई संत साधु है जो भविष्य बताते हैं और इस तरीके से ये हमें कहानियां बता रही हैं जिसके मोरल, कोई स्टोरी का मोरल होता था और उन्हें इससे कुछ सीखने को मिलता था। ऐसी ऐसी चा-, चीजें वो बताती थी और हम उन्हें इस तरीके से, हम उन्हें प्रॉफिट्स की तरह ट्रीट करते थे जैसे वो हमें कोई स्टोरी बता रही है। ये चीजें समझ में आ गई हमको क्या हुआ है। आगे देखते हैं। She had always been short and fat and slightly bent. अब वो कह रहे हैं वो हमेशा से कैसी थी? वो बिल्कुल छोटी सी थी। आपको पता है कि जब किसी की एज बहुत ज्यादा बड़ी हो जाती है तो वो आगे की तरफ झुक जाते हैं, ठीक है, कमर जो है वो झुक जाती है। तो वो यही कह रहे हैं वो हमेशा से छोटी सी थी, मस्त मोटी सी थी and slightly bent. Slightly bent मतलब हल्की सी बेंट थी, मुड़ी हुई थी, मतलब आगे की तरफ झुकी हुई थी। Her face was a criss cross of wrinkles. उनका फेस कैसा था? क्रिस क्रॉस क्रिस क्रॉस था इस तरीके से। अब देखो यहाँ पे एक बूढ़ी, अ, लेडी है, एक ग्रैंड मदर के टाइप की फोटो मैंने लगाई है और इनका फेस आप देख सकते हो कितने सारे रिंकल्स है। तो क्रिस क्रॉस साइंस आपको फील हो रहे हैं। तो ऐसा ही वो बता रहा है कि ना रिंकल्स जो है पूरे मुंह पे इधर से उधर दौड़ते थे, मतलब पूरा मुंह रिंकल्स से भरा हुआ था। Running from everywhere to everywhere, कहीं से भी शुरू हो रहे हैं कहीं भी खत्म हो रहे हैं, रिंकल्ड फेस था, बिल्कुल झुर्रियों से भरा हुआ। No, we were certain she had always been as we had known her. वो मान ही नहीं रहा इस बात को, वो कह रहे नहीं वो ना ऐसी ही थी, मतलब वो हो ही नहीं सकती, वो यंग और प्रिटी हो ही नहीं सकती, इमेजिन ही नहीं कर पाता, मैं, मैं सोच ही नहीं पाता इस चीज को, मैं ट्रांसफॉर्म करके देख ही नहीं पाता कि अगर चलो इस फेस को मैं थोड़ा फिल्टर करूं और फिल्टर करूं और फिल्टर करूं तो क्या एक यंग प्रिटी फेस मेरे सामने आता है, पर नैरेटर के सामने नहीं आ रहा था। ठीक है, कोई फोटो दिखानी चाहिए थी उनको। Old, so terribly old that she could not have grown older and had stayed at the same age for 20 years. वो कह रहा वो इतनी ज्यादा बूढ़ी थी, इतनी ज्यादा बूढ़ी थी कि पिछले 20 साल से वो और बूढ़ी हो ही नहीं रही थी। मतलब जितना मैंने पिछले 20 साल में उनको देखा था ना, वो सेम इतनी ही थी। मान लो वो पिछले साल, पिछले 20 सालों में एक एज पर रुक गई हैं जो कि बहुत ज्यादा ओल्ड एज है, और अब तब से लेके अब तक मैं इन्हें ऐसा ही देखता हुआ आ रहा हूं। ठीक है, she could never have been pretty, हो ही नहीं सकता कि वो कभी सुंदर रही होंगी। But she was always beautiful, लेकिन वो हमेशा बहुत ही ज्यादा सुंदर लगती थी। ठीक है, वो ऐसा ये वो क्या बताने की कोशिश कर रहा है कि ऐसा नहीं है कि मुझे जो अब देखने में लगता है कि वो प्रिटी नहीं है, वो ब्यूटीफुल नहीं है, लेकिन मैं उन्हें ना यंग जवान जब वो थी, वो वाला जो फेज है उनका वो इमेजिन नहीं कर पाता, क्योंकि पैदा हुआ हूं जब से मैंने उनको ऐसे ही देखा है, राइट। तो इसी तरीके से वो बताना चाहते हैं। She hobbled about the house in spotless white and one hand resting on her waist to balance her stoop and the other telling the beads of her rosary. अब वो यहाँ पे क्या कह रहा है कि शी हॉबल्ड, हॉबल्ड मतलब लड़खड़ाते हुए चलना, एक ऑकवर्ड चाल होती है। बूढ़े लोगों की चाल देखी होगी आपने, ऐसे ऐसे करके चलते हैं लाठी लेके, अजीब सी चाल होती है, नॉर्मल चाल नहीं होती। वो किस वजह से ऐसे चलते हैं? क्योंकि उनके पैरों में दर्द होता है, बोन्स बहुत ज्यादा कमजोर हो जाती हैं, या कोई तकलीफ होती है, कमर झुक जाती है, इतनी एनर्जी नहीं रहती उनके अंदर, ठीक है, इतनी ताकत नहीं रहती है। तो यही बताना चाह रहा है वहां पे कि भाई उनके अंदर इतनी ताकत नहीं थी, वो हॉबल होते हुए चलती थी पूरे घर के अंदर इन स्पॉटलेस वाइट। स्पॉटलेस वाइट मतलब उनकी जो बाल थे वो पूरे तरीके से वाइट थे, कपड़े वगैरह भी पहना करती थी वो वाइट ही पहना करती थी, तो पूरे तरीके से स्पॉटलेस वाइट लगती थी, एक कोई ऐसा बिंदी भी नहीं लगी हुई थी जो वाइट उनके नहीं थी। And with one hand resting on her waist, एक हाथ उनका कहाँ रहता था? कमर पे। आपने बूढ़े लोगों को देखा होगा ऐसे कमर पे हाथ रख के वो चलते हैं, ऐसे आगे को झुके हुए कमर पे हाथ वो रखे रखते हैं और ऐसे सपोर्ट लेके चलते रहते हैं। तो यही वो एक सीन बताने की कोशिश कर रहा है। किस लिए वो हाथ रखती थी? ताकि वो जैसे आगे झुकी हुई है तो वो आगे लड़खड़ाकर गिर ना जाएं, ठीक है, इसलिए वो क्या करती थी, अपनी कमर पे हाथ रखती थी अपना बैलेंस बना के रखने के लिए। And other telling the beads of her rosary, और दूसरी हाथ से क्या करती थी वो, माला देखी है आपने, साइड में मैंने माला लगाई हुई है, ठीक है, इस, इस तरीके की माला आपने यूजुअली अपने दादी नानी के हाथ में देखी होगी, या फिर जो संत साधु संत होते हैं इनके हाथों में देखी होगी, या ऐसे राम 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 घुमाते रहते हैं इसको, ठीक है, इसे हम रोजरी बोलते हैं। तो कहते हैं दूसरे हाथ में ये रहता था, एक हाथ कमर पे रहती थी और ऐसे बैलेंस करके अपने आप को हॉबल करते हुए चलती रहती थी। Her silver locks were scattered untidily over her pale, puckered face and her lips constantly moved in inaudible pairs. अब वो क्या कह रहे हैं, her silver locks, silver locks, locks यहाँ पे क्या है, हेयर। लॉक्स हम किसको बोलते हैं, हेयर को बोलते हैं। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, लॉक्स हम बोलते हैं हेयर को, बालों को हम लॉक्स बोलते हैं। तो सिल्वर लॉक्स क्यों बोले गए हैं, क्योंकि बिल्कुल सफेद बाल हो गए हैं। वर स्कैटर्ड, स्कैटर्ड मतलब बिखरे हुए, अनटाइडीली, अनटाइडीली मतलब अनइवन तरीके से, साफ सुथरे तरीके से नहीं कि प्रॉपर उन्होंने कंघी कर रखी है अपने बालों की और इस तरीके से नहीं, उन्होंने उनके बाल ऐसे ही इधर उधर बिखरे रहते थे, बिल्कुल सिल्वर कलर के लॉक्स जो हैं वो। ओवर हर पेल, उन ओवर हर पेल, पेल मतलब, अ, जो बिल्कुल वाइट नहीं होता, थोड़ा डल होता है ना जो कलर, उसे हम पेल कलर बोलते हैं, येलोइश जो कलर होता है वैसा। प्यूकर्ड फेस, प्यूकर्ड फेस कुछ इस तरीके का होता है, यहाँ पे मैंने ऊपर दिखाया हुआ है। जब आपके दांत नहीं रहते हैं मुंह में तो आपका फेस कैसा हो जाता है, उस तरीके के फेस को हम प्यूकर्ड फेस बोलते हैं। And her lips constantly moved, और हमेशा उनके ना होठ ऐसे चलते रहते थे। वो क्यों चलते रहते थे? क्योंकि दूसरे हाथ में जो माला होती थी उससे वो क्या बोलती रहती थी, राम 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 ऐसे। तो वो जो प्रेयर होती थी धीरे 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 फुसफुसा के बोलना, वो नाम जपना, वो सामने वाले को सुनाई नहीं देती थी कि वो क्या बोल रही हैं, ठीक है। यस she was beautiful, वो कहता है हाँ वो बहुत ज़्यादा सुंदर थी। She was like the winter landscape in the mountains. वो किस तरीके से थी कि माउंटेन्स के बी-, बीच में जो विंटर लैंडस्केप होता है, मतलब एकदम बिल्कुल सफ़ेद है ना, और बहुत काम, बहुत पीसफुल, इस तरीके की कुछ इमेज आपको देखने को मिलती है जब वो अपनी दादी माँ को देखता है। An expanse of pure serenity, एक जैसे एक्सपैंस मतलब होता है फैला हुआ, ठीक है, तो ऐसे लगता था बहुत ही ज़्यादा कामनेस, बहुत ज़्यादा पीसफुल और एक बहुत सरीन कैरेक्टर, बहुत एक शांत और बहुत अच्छा सा एकदम कैरेक्टर जो है वो उसकी ग्रैंड मदर का वहां पर दिखाया गया है। तो an expanse of pure serenity मतलब it refers to the calm, peaceful and serene character. ये कैरेक्टर के लिए यूज हुआ है। स्टार्टिंग में बोला था ना, ये वाली लाइन आई थी कि इनको हमें ध्यान रखना है जब भी हम चैप्टर पढ़ेंगे, तो वो यही बोल रहे हैं कि एक काम, पीसफुल और सीरीन कैरेक्टर यहाँ पर उनकी दादी माँ का दिखाया गया। बिल्कुल शांत, बिल्कुल चुपचाप, बिल्कुल वाइट है वो, इस तरीके का कैरेक्टर हमें दिखाया है। ब्रीदिंग पीस एंड कंटेंटमेंट, क्या ब्रीथ कर रही हैं? जैसे वो शांति ही ब्रीथ कर रही हैं, मतलब इतना ज़्यादा उसे वहाँ पे पीसफुल फील होता था अपनी दादी माँ के पास कि सारा दिन भगवान का नाम लेती है, बिल्कुल चुप रहती हैं, बिल्कुल वाइट अपीयरेंस है उनका, ठीक है, फेस पे एक सेटिस्फैक्शन है। कंटेंटमेंट मतलब क्या होता है? सेटिस्फैक्शन, संतुष्टि है उनके फेस पे एक, ठीक है। आगे चलें। My grandmother and I were good friends. मेरी दादी माँ और मैं बहुत अच्छे दोस्त थे, लाइक बहुत बहुत ही अच्छे दोस्त थे हम लोग। My parents left me with her when they went to live in city and we were constantly together. तो मेरे मम्मी पापा ने क्या किया था कि मेरे को और मेरी दादी माँ को वहीं पर छोड़ दिया था जब वो लोग सिटी में गए थे सेटल होने के लिए। तो हम लोग क्या करते थे, कॉन्स्टेंटली साथ रहते थे, मतलब ऑल टाइम हम लोग साथ रहते थे। She used to wake me up in the morning. वो क्या करती थी, मुझे रोज जाना सुबह उठाया करती थी। And get me ready for the school. फिर वो मुझे स्कूल के लिए तैयार करती थी। She said her morning prayers in a monotonous sing-song while she bathed and dressed me in the hope that I would listen to listen and get to know it by heart. अब यहाँ पे वो क्या कह रहा है कि वो अपनी मॉर्निंग प्रेयर्स, जो सुबह सुबह की आरती वगैरह वो किया करती थी, मोनोटोनस, मोनोटोनस मतलब रिपीटिशियस, कि एक ही चीज को जैसे हम कहते हैं कि ओम भूर्भुवः स्वः हम लोग बार-बार रिपीट करते रहते हैं, तो सुबह सुबह की आरती जो थी वो इसी तरीके से रिपीट करती थी। मोनोटोनस मतलब लगातार रिपीट करना। सिंग सॉन्ग गाना गाया करती थी, वाइल she बैद जब वो नहाती थी, and dress, and dressed me in the hope, और वो मुझे फिर तैयार करती थी इस होप में, इस उम्मीद में that I would listen and get to know it by heart, कि मैं उस चीज को सुन रहा होऊंगा। मतलब जब वो मुझे नहला रही हैं, तैयार कर रही हैं, सभी चीजें कर रही हैं, वो खुद नहा रही है, तो वो कॉन्टिन्यूसली वो प्रेयर बोलती थी ताकि वो उन्हें लगता था कि कभी ना कभी मुझे भी ये चीज़ जो है वो बिल्कुल अच्छे से याद हो जाएगी और मैं भी सुन रहा हूँ तो मुझे अच्छा लगेगा वो सुनना। मुझे याद करवाने के लिए वो बार बार वो चीज़ रिपीट करती हैं। आदत होती है ना हमारे घर वालों की, ऐसे करते हैं, कोई ना कोई चीज़ बार बार रिपीट करते रहते हैं। जब हम छोटे होते हैं हमें याद करवानी होती है जब। I listened because I loved her voice. मैं सुनता था क्यों? क्योंकि मुझे उनकी आवाज़ बहुत पसंद थी। But never bothered to learn learn it. लेकिन मैंने कभी भी इतना नहीं सोचा, मतलब इतना करने का कष्ट नहीं किया कि भाई मैं इसे याद भी कर लूँ। मैं बस सुनता था क्योंकि मुझे उनकी आवाज़ पसंद थी। इतना मैंने कभी सरदर्दी नहीं पाली कि मैं उस चीज़ को याद करूँ। Then she would fetch my wooden slate. फिर वो क्या उठाती थी? वो मेरी वुडन स्लेट उठाती थी, which she had already washed and plastered with yellow chalk, जो वो ऑलरेडी धो के साफ करके उन्होंने येलो चॉक से रखी होती थी। A tiny earthen ink pot. Earthen ink pot क्या होता है? अर्दन होता है मिट्टी का बना हुआ। तो मिट्टी का एक इंक पॉट था, दवात थी, एंड अ रेड पेन, और उसके अंदर क्या था? एक लाल कलर का पेन था। Tie them all in a bundle and hand it to me. अब उन सबको एक बंडल में बाँध देती थी और मुझे पकड़ा देती थी। ठीक है। After a breakfast of a thick stale chapati, एक बढ़िया मोटी, स्टेल मतलब भी होता है येलो कलर की थोड़ी सी मोटी अच्छी खासी और थोड़ी डल कलर की chapati, with a little butter, जिसके ऊपर थोड़ा सा बटर होता था, and sugar spread on it, और उसके ऊपर चीनी छिड़क के वो मुझे दिया करती थी। आप लोग भी बचपन में बहुत डिमांड करते होंगे कि चीनी का पराठा खाना है, तो इसी तरीके की वो एक बड़ी सी मोटी सी रोटी बनाती थी, उसके ऊपर बटर रखती थी और बहुत सारी चीनी स्प्रिंकल करके दिया करती थी। और फिर हम दोनों, यहाँ पे एक चीज इंपॉर्टेंट है, वी वेंट टू स्कूल, मतलब वो उसे स्कूल तक छोड़ने जाती थी। फिर हम क्या करते थे, स्कूल के लिए निकल जाते थे। She carried several stale chapatis with her for the village dogs. और वो क्या करती थी, और भी बहुत सारी चपातीज किसके लिए लेके जाया करती थी, जो गली में, जो स्ट्रीट में डॉग्स होते हैं। ठीक है, स्ट्रे डॉग्स कौन होते हैं, जो गली में, विलेज डॉग्स यहाँ पे बोला गया है, जो गली में बाकी डॉग्स होते थे, बाकी कुत्ते होते थे, उनके लिए वो सारी चपाती लेके जाती थी ताकि उन्हें वो खिला सके। ठीक है, ये सारी चीजें हमने देखी। आगे देखते हैं आगे क्या होता था। My grandmother always went to school with me. मेरी दादी माँ ना हमेशा मेरे साथ जो है वो स्कूल गई थी। बिकॉज, क्योंकि the school was attached to the temple, क्योंकि स्कूल जो था वो किसके पास था, किससे जुड़ा हुआ था, मंदिर से जुड़ा हुआ था। The priest taught us the alphabet and the morning prayer. जो प्रीस्ट होता था वहाँ पे, जो पंडित वगैरह होता था, वो क्या करता था, हमें क्या पढ़ाता था, अल्फाबेट पढ़ाता था, मतलब एबीसीडी वगैरह सिखाता था और मॉर्निंग प्रेयर सिखाता था। सुबह सुबह जाके स्कूल में भी आप लोग प्रेयर करते हो ना, इतनी शक्ति हमें देना दाता और ये सब, तो वो कह रही है कि ये सब हमारे वहाँ पे प्रीस्ट करता था।
While the children sat in rows on the either side of the veranda singing the alphabet or the prayers in a chorus. तो उस समय क्या होते थे, जो चिल्ड्रन, जो बच्चे होते थे वो रोज में दोनों तरफ बैठ जाया करते थे। वरांडा, वरांडा तो आप सभी को पता होगा, अपन सबके घर में होता है, एक ओपन स्पेस सा होता है घर के अंदर, तो वहाँ पे भी एक वरांडा होता था, वहाँ पे रोज बना के बच्चे बैठ जाते थे और फिर वो लोग गाते रहते थे एक कोरस में लगातार। जैसे हम लोग स्कूल में गाते हैं ना, कोई भी पोएम हो गई कि ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, तो जैसे वो सिखाता था वैसे वो सभी एक साथ रिपीट करते थे वो सभी चीजें जो प्रीस्ट उन्हें सिखाता था। My grandmother sat inside reading the scriptures. और मेरी ग्रैंडमदर क्या करती थी, मेरी दादी क्या करती थी, वो अंदर बैठती थी मंदिर के और स्क्रिप्चर्स पढ़ती थी। स्क्रिप्चर्स मतलब रिलीजियस बुक्स जो हमारी होती हैं। स्क्रिप्चर्स क्या होती हैं, जो हमारी रिलीजियस बुक्स होती हैं, जिस तरीके से रामायण हुआ, गीता हुई, बाइबल हुई, कुरान हुई, इस तरीके की बुक्स। तो वो कहता है कि वो स्क्रिप्चर्स मतलब रिलीजियस बुक्स जो हैं वो पढ़ा करती थी वहाँ पर। आगे देखते हैं, when we had both finished, जब हम दोनों अपना अपना काम कर लेते थे, बोथ फिनिश्ड मतलब उन्होंने अपने स्क्रिप्चर्स पढ़ लिए, हमें प्रीस्ट ने सारी चीजें पढ़ा दी। We would walk back together, हम क्या करते थे, हम दोनों साथ वापस घर आ जाया करते थे। This time the village dogs would meet us at the temple door. इस बार क्या होता था, जब हम वापस जाते थे तो जो विलेज के डॉग्स होते थे वो हमें टेंपल के मतलब मंदिर के गेट पर मिला करते थे। They followed us to our home, growling and fighting with each other for the chapatis we threw to them. और वो हमें घर तक छोड़ के आते थे, मतलब घर तक फॉलो करते थे, एक दूसरे को घुर्रा रहे हैं, भौंक रहे हैं, ठीक है, फाइट कर रहे हैं, लड़ रहे हैं। किस लिए लड़ रहे हैं? चपातीस के लिए। जो मेरी दादी माँ चपातीस बना के उनको डालती थी, तो वो एक दूसरे से झगड़ा करते थे, घुर्राते थे, फाइट करते थे। When my parents were comfortably settled in the city, जब मेरे मम्मी पापा बढ़िया तरीके से सेटल हो गए सिटी के अंदर, they sent for us. They sent for us मतलब उन्होंने हम दोनों को भी बुला लिया वहाँ पर, ठीक है, उन लोगों ने हमें भी वहाँ बुला लिया। That was a turning point in our friendship. वो एक टर्निंग पॉइंट था हमारी फ्रेंडशिप में। तो यहाँ टर्निंग पॉइंट क्या हुआ कि वो लोग जहाँ विलेज में रहते थे वहाँ से अब वो लोग एक सिटी लाइफ की तरफ मूव कर रहे थे, तो उनकी लाइफ में एक बहुत बड़ा चेंज आया था। Although we shared the same room, my grandmother no longer came to school with me. वो कहते हैं कि ऑल्दो वहाँ पर सिटी में आकर भी हम लोग एक ही कमरे में रहते थे, लेकिन अब जो मेरी दादी माँ थी वो मुझे स्कूल तक छोड़ने नहीं आती थी। I used to go to an English school in a motor bus, क्योंकि मैं कैसे जाता था, बस से स्कूल जाया करता था और एक English medium स्कूल में जाया करता था। विलेज जैसा माहौल तो वहाँ नहीं मिल सकता, गाँव जैसा माहौल वहाँ नहीं था, तो उसकी माँ उसे दादी माँ छोड़ने भी नहीं जाती थी।
There were no dogs in the streets and she took to feeding sparrows in the courtyard of the city house. So वहां पर कोई भी डॉग्स नहीं थे। There were no dogs, वहां पर कोई भी डॉग्स नहीं थे गली में। And she took to feeding sparrows. तो उन्होंने क्या किया कि स्पैरोज होते हैं जो, उनको फीड करना शुरू किया। जो कबूतर होते हैं, जो चिड़िया होती है वहां पर, उनको फीड करना स्टार्ट किया इन दी कोर्टयार्ड। कोर्टयार्ड क्या होता है? वेरांडा। वहां का भी जैसे हमारे गांव का तो बहुत ज्यादा बड़ा होता है, ठीक है, लेकिन शहरों में छोटे ही वेरांडाज होते हैं, तो कोर्टयार्ड मतलब वेरांडा ही होता है। तो वो कह रही हैं कि उन लोगों, उन्होंने क्या किया फिर स्पैरोज को जो चीजें हैं वो डालना, उनके खाने पीने की चीजें डालना स्टार्ट किया उनके शहर वाले घर में। आगे देखते हैं आगे क्या हुआ। As the years rolled, as the years rolled मतलब जैसे जैसे टाइम बीतने लगा, जैसे जैसे साल बीतने लगे, we saw less of each other. We saw less of each other मतलब हम दोनों का जो मिलना है वो कम हो गया। वो बेचारा बच्चा धीरे धीरे नैरेटर जो है वो बड़े होते गए, अपनी लाइफ में इन्वॉल्व होते गए, दादी माँ सारा दिन घर रहती थी, तो इतना मिलना जुलना नहीं हो पाता था उन लोगों का। For some time she continued to wake me up and get me ready for the school. कुछ समय तक तो उन्होंने ये चीज कंटिन्यू की थी कि वो मुझे सुबह उठाती थी, स्कूल के लिए तैयार करती थी। When I came back, she would ask me what the teachers had taught me. जब मैं स्कूल से वापस आता था तो वो मुझसे पूछती भी थी कि भाई बताओ स्कूल में क्या पढ़ाया तुम्हें। I would tell her English words. तो मैं क्या बताता था उन्हें, English के वर्ड्स बताता था। English medium स्कूल में पढ़ने लगा, वहां प्रीस्ट पढ़ाता था तो सिर्फ अल्फाबेट्स या फिर मॉर्निंग प्रेयर्स बता रहा था। English medium स्कूल में आया, नई नई चीजें सीखी उसने, नए नए वर्ड्स सीखे, तो वो अपनी दादी माँ को बताता था। And little things of western science, और थोड़ी बहुत चीजें मैं उन्हें वेस्टर्न साइंस की भी बताता था कि मैं क्या क्या सीख रहा हूं, जैसे the law of gravity. Law of gravity मतलब गुरुत्वाकर्षण, ठीक है। Archimedes principle, the world being round, कि किस तरीके से आर्किमिडीज प्रिंसिपल होता है, किस तरीके से हमारी जो वर्ल्ड है, हमारी जो अर्थ है वो गोल है, पृथ्वी जो है वो हमारी राउंड शेप की है, और बहुत सारी अलग-अलग चीजें मैं उनको बताता था। This made her unhappy. लेकिन इससे ना उन्हें कोई इंटरेस्ट नहीं आ रहा था, लेकिन मुझे इंटरेस्ट आ रहा था, मैं साइंस पढ़ रहा था, मुझे अच्छा लग रहा था, लेकिन ये सब चीजें दादी माँ को बता रहा था तो उन्हें कोई इंटरेस्ट नहीं आ रहा था, ठीक है। She could not help me with my lessons. उन्हें अच्छा क्यों नहीं लगता था? क्योंकि वो मुझे पढ़ने में मदद नहीं कर सकती थी, इतनी एजुकेटेड नहीं थी वो, इतनी ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी थी कि अब वो मुझे पढ़ाई में मदद नहीं कर सकती थी, तो जिस चीज़ का उन्हें बहुत ज़्यादा बुरा लगता था। She did not believe in the things they taught at the English school. वो इन चीज़ों में बिलीव ही नहीं करती थी, जो भी English स्कूल्स में चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं वो इन चीज़ों में बिलीव नहीं करती थी। वो कहती थी ये बेवकूफ़ हैं, ये सब चीज़ें पढ़ा रहे हैं, ये काम की नहीं होती हैं। एंड वॉज डिस्ट्रेस्ड. डिस्ट्रेस्ड मतलब परेशान रहती थी बहुत ज़्यादा, इम्पेशेंट रहती थी, रेस्टलेस रहती थी। That there were no teaching about God, कि भगवान के बारे में हद है, यहाँ पे कुछ सिखाया ही नहीं जा रहा है, कोई बात ही नहीं है बच्चों के पास। एंड द स्क्रिप्चर्स, ना ही स्क्रिप्चर्स के बारे में कि भाई कोई रामायण, गीता, इन सब चीजों के बारे में बताया जा रहा हो, किसी भी चीज के बारे में कुछ भी नहीं बताया जा रहा है।
One day I announced that we were being given music lessons. तो एक दिन मैंने क्या बताया कि हमें ना म्यूजिक के लेसन्स देना शुरू करें, मतलब हमें गी-, संगीत सिखाया जा रहा है अब स्कूल में। शी वॉज वेरी डिस्टर्ब, वो और ज्यादा परेशान हो गई। उसे लगा था कि भाई अच्छे से उसने अच्छा लगेगा, लेकिन नहीं, वो बहुत ज्यादा परेशान हो गई। She was very disturbed. To her music had lewd associations. वो क्या सोचती थी कि म्यूजिक ना अच्छी चीज नहीं है, उन्हें पसंद नहीं थी। लुइड एसोसिएशन मतलब वल्गर एसोसिएशन। वो इनको किस चीज से कंपेयर किया करती थी, क्योंकि पुरानी थिंकिंग की थी, जैसा पहले सोचा जाता था उसी तरीके से वो भी सोचती थी। आजकल ऐसा नहीं है, हम लोग ऐसा नहीं सोचते हैं, लेकिन उनका सोचना क्या था वो मैं आपको बताती हूँ कि वो सोचती थी कि जो म्यूजिक है it was the monopoly of harlots and beggars. वो कहती थी कि ये जो म्यूजिक वगैरह सीखना होता है, गाना होता है, ये किन लोगों का काम होता है, ये बेगर्स का, भिखारियों का, एंड हालट्स। हालट्स कौन होती है? प्रोस्टिट्यूट्स। तो वो बोलते हैं कि ये हालट्स और बेग, हालट्स और बेगर्स का काम हुआ करता है। हम लोग जो जेंटलमैन लोग हैं, मतलब जैसे नैरेटर लोग बता रही है वो, जो जेंटल लोग होते हैं, जो जेंटलमैन होते हैं, वो ऐसे काम नहीं करते और हम लोग म्यूजिक भी नहीं सीखते, ये हमारे लिए नहीं बना है। ये उसकी ग्रैंड मदर की थिंकिंग थी। Clear? She said nothing but her silence meant disapproval. वो ऐसा कुछ कहती नहीं थी कि भाई ठीक है तुम्हें नहीं सिखाते, मैं क्या कर सकती हूँ इस चीज में। वो इस चीज को अच्छा नहीं मानती थी, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, पर उनकी जो साइलेंस थी, उनका जो शांत रहना था, वो बता देता है कि वो इस चीज को अप्रूव नहीं करती है, मानती नहीं है, उन्हें पसंद नहीं है। ठीक है। She rarely talked to me after that. और उसके बाद जब उन्हें पता चला ना कि म्यूजिक व्यूजिक सीख रहा है ये आजकल, तो बात करनी बंद कर दी अपने पोते से। बताओ, कोई बात नहीं, आगे देखते हैं। When I went up to university, अब बड़ा हुआ और ज़्यादा बड़ा हो गया, वो बच्चा था पहले छोटा सा, बढ़िया सारी चीज़ें थी, लेकिन अब वो जब और बड़ा हुआ तो वो यूनिवर्सिटी गया। I was given a room of my own, वहां पर मुझे खुद का एक पर्सनल रूम मिला, पीजी हॉस्टल्स में रहता होगा। The common link of friendship was snapped. जो कॉमन लिंक था, कॉमन लिंक क्या था कि वो एक रूम में ही रहते थे जब सिटी में भी आए थे, तो उनके बीच में एक कनेक्शन था, एक लिंक बना हुआ था कि भाई रूम में जाके रहना है, दादी माँ घर पे ही मिलेंगी। अब यूनिवर्सिटी चला गया, नया रूम मिल गया, अकेले रहना था, तो जो एक कॉमन लिंक था वो भी खत्म हो गया। स्नैप्ड मतलब टूट गया। My grandmother accepted her seclusion with resignation. मेरी ग्रैंडमदर ने ये जो अकेलापन था, सेक्लूजन मतलब ये जो अकेलापन था, इसको एक्सेप्ट किया विद रेजिग्नेशन। रेजिग्नेशन मतलब बिना किसी, अ, दिमाग में मन मुटाव लाए और अपने आप ही रिजाइन कर दिया, अपने आप ही उस चीज को छोड़ दिया, उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया, कोई मन मुटाव नहीं रखा। जैसे जैसे चीजें चलती गई अपने आप को उसके अकॉर्डिंग ही वो ढालती गई। So accepted her seclusion with resignation का मतलब क्या है? The grandmother accepted her separation from the life of grandson, कि अपने पोते की लाइफ में से उनका जो धीरे धीरे खत्म होना था, उनका जो लाइफ उनकी लाइफ से जो लिंक्ड थी, अब वो जैसे जैसे धीरे धीरे सेपरेट होना, दूर होना, उन्होंने बिना किसी ऑब्जेक्शन के एक्सेप्ट कर ली थी। ठीक है, she rarely left her spinning wheel to talk to anyone. अब वो अपना जो स्पिनिंग व्हील होता था, एक चेयर देखी होगी आपने, आराम कुर्सी होती है, ठीक है, उस तरीके की कुर्सी उनके पास थी, वो उस कुर्सी को छोड़ा ही नहीं करती थी, हमेशा उसी पर बैठी रहा करती थी। तो she rarely left her spinning wheel, वो बहुत कम अपनी कुर्सी पर सर उठा करती थी और वो किसी से बात किया करती थी। From sunrise to sunset she sat by her wheel spinning and reciting prayers. सारा दिन वो क्या करती थी, बस उस पर ही बैठी रहती थी और अपनी प्रेयर्स जो है वो बोलती रहती थी। ओनली इन द आफ्टरनून, सुबह से लेके मतलब शाम तक और कुछ भी नहीं करती थी वो। Only in the afternoon she relaxed for a while to feed the sparrows. सिर्फ दोपहर में she relaxed for a while, थोड़ी देर वो आराम करती थी, एंड आफ्टर दैट वो क्या करती थी, स्पैरोज को फीड करती थी, मतलब स्पैरोज को दाना डालती थी। While she sat in the veranda breaking the bread into little bits, अब लिटिल बिट्स, अब वो क्या करती थी, वो उस समय में क्या करती थी कि जब वो बैठा करती थी वरांडे में ब्रेड को छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ने के लिए, हंड्रेड छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ने के लिए, hundreds of little birds collected round her, तो बहुत सारे बर्ड्स चारों तरफ से उनको घेर लिया करते थे, बहुत सारे बर्ड्स आ जाते थे उनके पास खाने के लिए। Creating a veritable bedlam of chirrupings. Veritable bedlam of chirrupings का मतलब होता है वही जो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि बेडलम कहाँ से बनाया, एक मेंटल असाइलम का नाम था, तो उससे कनेक्ट करते हुए बता रहे हैं वो कि ए, ये एक कियोस और डिस्टर्बेंस क्रिएट होता था, बहुत सारे पक्षी वहां पर इकट्ठे हो जाया करते थे, बहुत सारे पक्षी जो है वो वहां पर इकट्ठे हो जाया करते थे। किस लिए इकट्ठे हो जाया करते थे? वहां पे वो दाने खाने के लिए। Some came and perched on her legs, others on her shoulders. कुछ तो क्या है उनके लेग्स पर आके बैठ जाते थे, कुछ उनके शोल्डर्स पर आके बैठ जाते थे। Some even sat on her head, और कुछ लोग क्या होते थे उनके सर पर भी आके, लोग नहीं, कुछ स्पैरोज उनके सर पर आकर भी बैठ जाते थे। She smiled but never shooed them away. वो हमेशा हंस दिया करती थी, क्या कर देती थी वो, हमेशा हंस दिया करती थी, लेकिन कभी भी उनको शू करके भगाया नहीं। शूट दम मतलब भगाया नहीं, दूर कभी भी नहीं किया। It used to be the happiest half hour of the day for her. और ये जो आधा घंटा होता था उनकी लाइफ का, उनके दिन का जो ये आधा घंटा होता था, वो बहुत हैप्पी होती थी उस समय में, बहुत ज्यादा खुश हुआ करती थी। When I decided to go abroad for further studies, I was sure my grandmother would be upset. अब जब मैंने डिसाइड किया कि अब मैं विदेश जाऊंगा पढ़ने के लिए, बाकी आगे की पढ़ाई करने के लिए, I was sure my grandmother would be upset. मुझे इस बात का पक्का यकीन था कि मेरी जो ग्रैंडमदर है ना, मतलब मेरी जो दादी माँ है, वो बहुत ज्यादा अपसेट होने वाली है। ठीक है, I would be away for 5 years. मैं 5 साल के लिए जाने वाला था दूर। एंड एट हर एज, और उनकी इस उम्र में, One could never tell, कोई भी ये नहीं कह सकता कि वो कब तक जिंदा रहने वाली है, right. But my grandmother could, लेकिन जो मेरी ग्रैंड मदर थी वो रह सकती थी। कब से देख रहा हूँ मैं उनको, इसी एज में है वो, और अगले पाँच साल भी वो रह सकती थी। She was not even sentimental, वो भावुक भी नहीं हुई, मतलब वो इमोशनल, मतलब उसको इतना बुरा लग रहा, मुझे लगा था मैं जाऊँगा पाँच साल के लिए दूर जाऊँगा, दूसरे देश जाऊँगा तो वो बहुत ज्यादा परेशान होंगी, बहुत ज्यादा उदास होंगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, वो भावुक भी नहीं हुई, ठीक है, क्योंकि उन्होंने धीरे धीरे एक्सेप्ट कर लिया था। जब वो विलेज से सिटी आई थी तभी उन्होंने उस सेपरेशन को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया था। She came to leave me at the railway station but did not talk और शो एनी इमोशन। वो मुझे छोड़ने आई रेलवे स्टेशन तक, पर उन्होंने मुझसे बात नहीं की और कोई भी इमोशन जो है वो शो नहीं किया। Her lips moved in prayers, उनके होठ जो है वही प्रेयर्स चल रही थी, राम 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 वाली उनकी प्रेयर्स चल रही थी। And her mind was lost in prayer, और उनका जो दिमाग था वो भी उन प्रेयर्स में ही गुम हो रखा था, उस भक्ति भाव में ही वो पूरी तरीके से लीन हो चुकी थी, सारी मोह माया जो है वो उन्होंने त्याग दी थी एक तरीके से। Her fingers were busy telling the beads of her rosary, उनकी जो फिंगर्स थी वो किस चीज में बिजी थी, अपनी जो वो माला थी उसको जपने में, ठीक है। Silently she kissed my forehead, शांति से उन्होंने क्या किया, मेरे फॉरहेड पे, मेरे माथे पे किस किया। And when I left, I cherished the moist imprint as perhaps the last sign of physical contact between us. और जैसे उन्होंने किस किया तो हल्का सा उसका माथा गीला हो गया, तो that moist imprint, imprint मतलब जो छाप पड़ जाती है, तो वो कह रहे हैं वो जो गीली गीली सी छाप मेरे यहाँ पे पड़ गई थी ना, वो मुझे बहुत ज्यादा अच्छी लग रही थी, बहुत अच्छा फील कर रहा था मैं, चेरिश कर रहा था उस चीज को, बहुत प्रेज कर रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था मुझे, क्योंकि वो उनका और मेरे बीच के जो कांटेक्ट का, फिजिकल कांटेक्ट का मतलब हो सकता है कि लास्ट ही टाइम ऐसा था, ठीक है। But that was not so, लेकिन ऐसा नहीं था। After five years I came back, पाँच साल बाद जब मैं अपनी पढ़ाई वापस करके आया घर, and was met by her at the station, और फिर मैं उनसे वापस से स्टेशन पर मिला। मतलब मैं जा रहा था जब मुझे लग रहा था ये मैं आऊँगा जब तक तो शायद यार इनकी डेथ वेथ हो जाएगी, तो वो हर एक चीज़ को बहुत चेरिश कर रहा था, बहुत प्रेस कर रहा था, बहुत अच्छे से अच्छी लग रही थी उसको वो चीज़ें, ठीक है। लेकिन वो सोच रहा था वापस आऊँगा जब तक शायद पता नहीं रहेंगी नहीं रहेंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मैं पाँच साल बाद वापस आया और वो जिंदा थी, वो मुझे रेलवे स्टेशन पर लेने भी आई। She did not look a day older, और वो एक दिन भी बूढ़ी नहीं लग रही थी, मतलब इतनी बूढ़ी वो ऑलरेडी थी, अब वो और बूढ़ी नहीं लग सकती थी। उसने बोला कि उनकी एज स्टॉप हो चुकी है, तो कह रहे वो एक दिन भी और बूढ़ी नहीं लग रही थी, ऐसा नहीं लग रहा था कि मैं पांच साल बाद उनसे मिलने आया हूँ, ठीक है। She still had no time for words, अभी भी वो सेम थी, बात करने का टाइम नहीं था उनके पास, अपनी भक्ति भाव में लगी हुई हैं। And while she clasped me in her arms, clasped me मतलब ऐसे भर लिया उन्होंने अपनी आर्म्स में अपने पोते को।
I could hear her reciting her prayers, मैं सुन सकता था वो जब मुझे क्या सुना रही थी, प्रेयर्स जो अपने आप में वो भक्ति भजन कर रही थी, तो मुझे उनकी वो प्रेयर्स सुनाई दे रही थी जब मैंने उनको पाके जादू की झप्पी दी। Even on the first day of my arrival, मतलब वो तो पहला दिन था, पांच साल बाद आया था मैं। Her happiest moments were with her sparrows, कि इतने टाइम बाद भी, मतलब मैं आया तो उनकी जो खुशी के पल थे वो मेरे साथ ना होके किसके साथ थे, उन स्पैरोज के साथ ही थे। Whom she fed longer and with frivolous rebukes, उन, वो मतलब कि वो कह रहे हैं कि बहुत लंबे समय से जिन्हें वो फीड कर रही थी, जिन्हें वो खाना पीना खिला रही थी, एंड विद फ्रिवलस रिब्यूक्स, मतलब ऐसे वो हटा देती थी, शू शू करके ऐसे कर देते ना अपन, तो वो जो रिब्यूक्स होते थे, वो उन्हें झटकाना जो होता था, फटकारना जो होता था, उनमें ऐसा कोई उनका वो नहीं होता था कि भाई वो गुस्से से या उन्हें भगाना चाहती हैं, ऐसा कुछ होता था, वो प्यार से ही करती थी, ठीक है। After that in the evening a change came over her. शाम के टाइम उनमें ना एक अलग तरीके का बदलाव हमें दिखाई दिया। She did not pray, उन्होंने कोई भी प्रेयर नहीं की, मतलब वो अभी भक्ति भाव जो है वो नहीं की। She collected the women of the neighbourhood, आसपास की जो पड़ोस, आस पड़ोस की लेडीज थी उनको इकट्ठा किया, किटी पार्टी करनी होगी, देखते हैं क्या करना था। गॉट एन ओल्ड ड्रम, एक पुराना ड्रम, ढोलक हम जिसे कह सकते हैं कि एक ड्रम मतलब एक ढोलक बहुत पुराना, वो लेके आई वो, एंड स्टार्टेड टू सिंग, और गाना गाने लग गई। For several hours she thumped the sagging skins of the dilapidated drum. बहुत घंटों तक, थम्प्ड मतलब बजाना, ढप ढप की आवाज जो होती है ना, थम्पिंग की आवाज होती है जब हम किसी चीज पे ढोलक वगैरह बजाते हैं तो आती है, उसे थम्पिंग की आवाज बोलते हैं। तो वो कह रही है कि बहुत घंटों तक उन्होंने वो जो ड्रम है, सैगिंग स्किन मतलब बहुत ज्यादा पुरानी जो स्किन हो चुकी थी उस ड्रम की, सैग हो चुकी थी, बहुत यूज्ड जो ड्रम था जो ऑलमोस्ट डिस्ट्रॉय हो चुका था, पुराना हो चुका था, वो उन्होंने बजाया। And sang of the home coming of warriors, और गाने गाए जब वॉरियर्स जो योद्धा होते थे, जब वो युद्ध लड़के घर वापस आया करते थे तो उस समय जो गाने गाए जाया करते थे वो गाने उन्होंने गाए, ठीक है। We had to persuade her to stop to avoid overstraining, मतलब हम लोगों को उन्हें मनाना पड़ा, परसुएड मतलब मनाना, हमें उन लोगों को मनाना पड़ा कि वो शांत हो जाएं, रुक जाएं। ओवर स्ट्रेनिंग मतलब ज्यादा तनाव नहीं आना चाहिए, ज्यादा स्ट्रेन नहीं आना चाहिए। उनकी एज नहीं है कि वो घंटों तक ढोलक बजा रही हैं और गाना गा रही हैं, ठीक है। तो ओवर स्ट्रेन होने से, ज्यादा तनाव लेने से, ज्यादा काम करने से, एक्सेस ऑफ वर्क करने से वो बीमार ना पड़ जाए, हमें उन्हें मनाना पड़ा इस चीज के लिए। That was the first time since I had known her that she did not pray. वो सिर्फ पहला बार ही था जब मैंने उन्हें देखा था कि वो प्रे नहीं कर रही थी। The next morning she was taken ill. अगले दिन क्या हुआ? She was taken ill मतलब वो बीमार हो गई।
It was a mild fever and the doctor told us that it would go. ओए हल्का फुल्का सा बुखार ही था और डॉक्टर ने हमें बोला था कि वो चला जाएगा। But my grandmother thought differently. लेकिन मेरी जो ग्रैंड मदर है, मेरी जो दादी माँ है, वो अलग तरीके से सोचती थी। ठीक है, she told us that her end was near. हमेशा बोला जाता है कि जो इंसान की डेथ हो रही होती है या जो इंसान होता है उसे पता चल जाता है कि ना now he is going to die और she is going to die, तो मतलब अब मतलब वो मरने वाले हैं या ऐसा कुछ। तो वो यही कहना चाह रहा है कि पर मेरी दादी माँ को पता था, वो अलग तरीके से सोचती थी। तो उन्होंने क्या बोला कि मेरा जो अंत है वो नजदीक है। She said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life, she had omitted to pray, she was not going to waste any more time talking to us. उन्होंने क्या कहा कि अब कुछ घंटे ही बचे हैं मेरे, ठीक है, मेरी लाइफ के कुछ घंटे ही बचे हैं और मेरा ये जो आखिरी चैप्टर है, मतलब मेरा आखिरी चैप्टर ही हुआ, अब उनकी डेथ हो जाती तो उसके बाद तो कोई चैप्टर नहीं होता। तो वो ये कह रही है कि मेरा ये जो आखिरी चैप्टर है मेरी लाइफ का, ओमिटेड मतलब except, she had omitted to pray, कि भाई इस आखिरी चैप्टर में मैंने जो प्रेयर्स करना है वो छोड़ दिया, वो नहीं की, और अब वो और ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती तुम लोगों से बात करते हुए। मतलब वो साफ बोल रहे हैं कि मैंने मेरा आखिरी चैप्टर मेरी लाइफ का इतना इंपॉर्टेंट टाइम मैंने प्रेयर नहीं करा है, ठीक है, अब मैं और अपना टाइम वेस्ट नहीं करने वाली तुम लोगों से बात करने के लिए। यहाँ पे जो ये था दैट इज जो बोल्ड में है the sagging skins of the dilapidated drums, ये मैंने नीचे मतलब लिखा हुआ है that it refers to the old and broken drum. पुराना और जो ब्रोकन ड्रम है, पुराना जो ढोलक सा था, उससे कंपेयर किसको किया गया है यहाँ पे, उनकी ग्रैंड मदर को किया गया है, क्योंकि उनकी हालत भी वैसी थी, उनकी स्किन जो है बहुत लटक चुकी थी, बहुत रिंकल्स थे, ठीक है, बहुत ज्यादा बूढ़ी हो चुकी थी, बहुत लंबी लाइफ वो जी चुकी थी। तो यहाँ पे इसका जो डिस्क्रिप्शन दिया गया है ड्रम्स का वो ग्रैंड मदर के जैसा ही दिया गया है कि उसी की जैसी हालत मेरी ग्रैंड मदर की भी हो गई थी। और कभी एक समय ऐसा हुआ करता था जब वो बहुत ज्यादा यंग भी हुआ करती थी, लेकिन अब कैसी हो गई है वो, अब बहुत ज्यादा डल हो गई हैं, बहुत ज्यादा कह सकते हैं बूढ़ी हो गई हैं, अब उनमें इतनी शक्ति नहीं रही। ठीक है, आगे बढ़े। वी प्रोटेस्टेड, अब हमने प्रोटेस्ट किया, हमने इस चीज का विरोध किया। But she ignored our protest, लेकिन हमने जो भी ये बात उठाई, जो भी ये चीज की, प्रोटेस्ट किया, इसका उन्होंने हमें इग्नोर कर दिया, मतलब हमारी कोई वैल्यू ही नहीं है। शी ले पीसफुली, शांति से वो लेट गई इन बेड, अपने बेड पर, प्रेइंग, प्रेयर्स करती हुई, and telling her beads, telling her beads मतलब नाम जपते हुए भगवान का, अपनी जो वो माला थी उससे। Even before we could suspect, her lips stopped moving and the rosary fell from her lifeless fingers. और इससे पहले कि हम ये चीज सस्पेक्ट करते, सस्पेक्ट करते मतलब इस चीज का पता लगा पाते, इस चीज पे शक करते या उन्हें कुछ बोलते या प्रोटेस्ट करते या कुछ भी चीज जो हो रही थी, उससे पहले तो उनके जो लिप्स थे वो मूव करना बंद कर दिए थे और उनके हाथों में से उनकी जो बीड्स थी, उनकी जो रोजरी थी वो नीचे गिर गई थी। लाइफलेस फिंगर्स मतलब अब उनकी डेथ हो गई थी, उन फिंगर्स में अब जान नहीं बची थी। ठीक है। A peaceful pallor spread on her face and we knew that she was dead. एक पीसफुल पैलर, पीसफुल पैलर मतलब peace at the time of death. जब कोई इंसान मर जाता है तो उसके फेस पे कोई भी तरीके का स्ट्रेस आपको नहीं दिखाई देगा, ना वो खुश होता है ना वो दुखी होता है, सिर्फ एक नॉर्मल फेस होता है जो एक सेटिस्फाइड, एक सेटिस्फैक्शन वाला जो आपका फेस होता है ना, संतुष्ट होते हो जब आप कि अब ठीक है लाइफ आपके अंदर से खत्म हो चुकी है, अब आप मर चुके हो, तो वो यही बता रहे हैं एक पीसफुल पैलर मतलब एक सेटिस्फैक्शन, एक कंटेंटमेंट हमें उनके फेस पे देखने को मिल रहा था जब डेथ हो जाती है उस समय जो हमें देखने को मिलता है। And we knew that she was dead, और हमें ये पता चल चुका था उनके फेस से कि अब वो नहीं रही। She lifted her, we lifted her off the bed and as in customary laid her on the ground and covered her with a red shroud. फिर हमने क्या किया, हमने उन्हें उठाया, ठीक है, बेड पे से जब भी किसी इंसान की डेथ हो जाती है तो बेड से उठा के नीचे लिटाते हैं, तो यही किया गया कि उन्हें उठाया गया जैसा भी रीति रिवाजों में होता है, कस्टम्स के अकॉर्डिंग होता है, और उन्हें नीचे लिटाया गया। Laid her on the ground, नीचे ग्राउंड पर लिटाया गया, and covered her with a red shroud. Shroud मतलब क्या होता है, बहुत लंबा रेड कलर का एक कपड़ा होता है जिसमें डेड बॉडी को लपेटा जाता है, ठीक है। तो वो श्राउड से उन्हें उड़ाया गया और नीचे लिटाया गया। After a few hours of mourning we left her alone to make arrangements for her funeral. अब थोड़ी बहुत देर, मॉर्निंग मतलब जब भी रोना वोना होता है, सब लोग बहुत ज्यादा दुखी होते हैं, तो उन सब चीजों के बाद वी लेफ्ट हर अलोन, हमने उन्हें अकेला छोड़ दिया, टू मेक अरेंजमेंट, सारी व्यवस्थाएं करने के लिए फ्यूनरल की, उनके अंतिम संस्कार की। In the evening we went to her room with a crude stretcher to take her to cremated. अब हम क्या गए, हम इवनिंग के अंदर कहाँ गए, उनके रूम में गए एक क्रूड स्ट्रेचर लेकर। आपने देखा होगा अस्थियां, हम मतलब अस्थियां नहीं, जब किसी की डेड बॉडी लेके जाते हैं तो एक लकड़ी की वो बनी हुई होती है जिसे लोग कंधे पर उठाते हैं, राइट। तो वो क्रूड स्ट्रेचर बोलने की कोशिश कर रहे हैं ये। To take her to the to be cremated, उनका अंतिम संस्कार कर सके इसलिए हम उनको उस वो चीज जो है वो वहां पर लेके गए। The sun was setting and had lit her room and veranda with a blaze of golden light. जो सन था वो सेटिंग, वो धीरे धीरे ढल रहा था, and had lit her room, और एक ज्वाला सी उनके कमरे में दिख रही थी, एक अलग तरीके की रोशनी हमें वरांडा में और कमरे में देखने के लिए मिल रही थी। With a blaze of golden light, golden light जो है वो चमक रही थी, ब्लेज मतलब चमकना ही होता है। She, we stopped halfway in the courtyard, हम कोर्टयार्ड में आधे में रुक गए, वरांडा में। All over the veranda and in her room right up to where she laid dead and stiff, wrapped in the red shroud, thousands of sparrows sat scattered on the floor. पूरे वरांडा में क्या हुआ था और उनके रूम में, मतलब उनसे रूम से लेके वरांडा तक जहां पर हमने उन्हें लिटाया हुआ था, उनकी बॉडी जो बिल्कुल स्टिफ हो गई थी, कड़क हो जाती है ना बॉडी, किसी की डेथ हो जाती है उसके बाद, और पूरी तरीके से रेड श्राउड से उनको लपेट रखा था, तो बहुत सारे स्पैरोज, थाउजेंड्स ऑफ स्पैरोज ने उनको आके वहां पर घेर लिया। देयर वर नो चिरपिंग्स, कोई भी चहचहाने की आवाज नहीं थी। आप देख सकते हो कि वो जो बर्ड्स थे वो कितने ज्यादा मतलब समझदार होते हैं, कितने ज्यादा अटैच्ड होते हैं कि उस दिन वो कोई भी शोर नहीं कर रहे होते थे। यूजुअली वो बहुत शोर करते थे। We felt sorry for the birds and my mother fetched some bread for them. हमें बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था उन बर्ड्स के लिए और मेरी मम्मा ने क्या किया, कुछ ब्रेड्स लेके आई उन स्पैरोज के लिए। She broke it into little crumbs, छोटे छोटे क्रम्स में मेरी मम्मा ने उन्हें तोड़ा। The way my grandfather grandmother used to, जिस तरीके से मेरी दादी माँ किया करती थी, and threw it to them, और उनमें फेंक दिए। The sparrows took no notice of the bread. सबसे अच्छी बात यह थी कि जो स्पैरोज थे उन्होंने बिल्कुल भी नोटिस नहीं किया ब्रेड को। यूजुअली जब वो करा करती थी तो वो बहुत ज्यादा लड़ा करते थे आपस में, ठीक है। The sparrows took no notice of the bread. When we carried my grandmother's corpse off they flew away quietly. और जब हम हमारी दादी माँ की वो जो अर्थी थी उनको लेकर गए, वो चुपचाप वहां से उड़ गए। Next morning the sweeper swept the bread crumbs into the dustbin. और नेक्स्ट डे क्या हुआ, नेक्स्ट मॉर्निंग क्या हुआ, वो जो स्वीपर आया उसने वो ब्रेड क्रम्स क्या थे स्वीप कर दिए, मतलब झाड़ू से उनको करके साइड में उन पर क्या कर दिया, डस्टबिन में डाल दिए। तो इस तरीके से हमने देखा कि किस तरीके से ग्रैंड मदर और नैरेटर की एक बहुत ही ब्यूटीफुल स्टोरी, बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल स्टोरी हमें देखने को मिली। क्या क्या उनका रिलेशनशिप रहा, किस तरीके से टर्निंग पॉइंट आए, कैसे उसने डिस्क्राइब किया अपनी ग्रैंड मदर को, उनकी लाइफ में क्या क्या चीजें हुई, सब कुछ उन्होंने हमें बताया। तो ये जो चैप्टर है हमारा वो यहीं पर खत्म हो जाता है, the portrait of a lady. इसके सारे जो notes वगैरह हैं वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। कैरेक्टर्स हुआ, थीम हुई, ठीक है, सारे इंटेक्स्ट क्वेश्चंस वगैरह, एवरीथिंग इज देयर, आप अच्छे से देख सकते हो। पूरी समरी बुलेट पॉइंट्स में, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने वहां पर लिखे हुए हैं। So thank you so much. Next class में हम नेक्स्ट चैप्टर जो है वो स्टार्ट करेंगे। Thank you.